आज के वीडियो में बताने वाली हूँ कि चांदी का, जी हाँ, बिछिया सुहागन स्त्री को क्यों पहनना चाहिए, इसका साइंटिफिक रीजन क्या है और कोई भी त्यौहार हो जो कि सुहागन स्त्री मनाती हैं उसमें नया बिछिया क्यों लेना चाहिए और अपनी बिछिया किसको नहीं देना, किसी को भी नहीं देना चाहिए, क्यों। Hello everyone, welcome back to my channel Kunj official, our your channel. कैसे हो आप लोग? आई होप सो आप लोग बहुत अच्छे होंगे। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe कर लीजिए, नीचे बेल आइकन है उसे प्रेस ज़रूर कर ले ताकि मैं जो भी नया वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास जाए। आज के वीडियो में बताने वाली हूँ बिछिया का महत्व। हिंदू धर्म में विवाहित महिलाओं के लिए पैर की उंगलियों में बिछिया पहनने का महत्व है। इसे खाली छोड़ना मना है। बिछिया के बिना सोलह श्रृंगार अधूरा माना जाता है। इसे सुहाग की निशानी भी कहा जाता है। मान्यता है कि बिछिया पहनने से घर में सुख समृद्धि आती है। इसके अलावा इसका वैज्ञानिक महत्व भी है। जानकारों के मुताबिक बीच की उंगलियों में बिछिया पहनने से महिलाओं महिलाओं का स्वास्थ्य अच्छा रहता है। बाजार में आजकल कई लेटेस्ट डिज़ाइन की बिछिया उपलब्ध है। फैशन की दुनिया में कई महिलाएं कोई भी बिछिया खरीदती और पहनती हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं ऐसा करना आपके लिए और आपके परिवार के लिए शुभ नहीं माना जाता है। आइए आपको बताते हैं कि महिलाओं को पैर में बिछिया पहनते समय किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। कभी भी महिलाओं को बजने वाला, जी हाँ, झुनकी वाला बिछिया नहीं पहनना चाहिए।